वहीं केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने बयान दिया कि कांग्रेसियों को जय श्री राम बोलने में शर्म आती है और वो सनातन को खत्म करने की कोशिश में लगे हैं। अनुराग ठाकुर ने यह भी कहा कि सनातन था, सनातन है, सनातन रहेगा। सुनवा देते हैं आपको क्या कुछ कहा अनुराग ठाकुर।
कांग्रेसियों को तो शर्म आती है sanatan dharma से, खत्म करना चाहते हैं sanatan dharma को, हिंदुओं को अपमान करना चाहते हैं, बाबा साहब अंबेडकर का दिए हुए संविधान को कुचलना चाहते हैं। रोज कहते हैं कांग्रेस और उनके सहयोगी दल के नेता sanatan dharma को खत्म करके रहेंगे, हिंदुओं को अपमान करने की कोई कसर नहीं छोड़ते।
मेरे साथ Zee News संवाददाता रविंद्र ज्यादा अपडेट लिए हुए जुड़ रहे हैं। रविंद्र, जितने भी बयान सनातन के खिलाफ आए वो डीएमके के नेताओं के आए, लेकिन BJP के तमाम जो नेता हैं वो कहीं ना कहीं कांग्रेस को चाहते हैं इस लड़ाई में खींचना, और बार बार ये हमलावर हमला किया जा रहा है कांग्रेस के ऊपर कि कांग्रेस सनातन विरोधी है, कांग्रेस जय श्री राम नहीं कहना चाहती है। क्या ये माना जाए कि 2024 के चुनाव के लिए और तीन जो बड़े राज्यों में इस साल के अंत में चुनाव होना है वो सनातन के नैरेटिव पर ही लड़ा जाना है BJP की तरफ से?
अब बिल्कुल आप देखिए कि मंत्रिपरिषद की जब बैठक हुई थी, प्रधानमंत्री ने इस शब्द के बारे में कहा कि आप हमलावर होइए, आप आक्रामक होइए, कांग्रेस पर रहना है आक्रमण। जाहिर सी बात है, मनसा है, रणनीति है, तीन राज्यों में जो विधानसभा चुनाव होने वाले वहां कांग्रेस मेन ऑपोजिशन है, वहां डीएमके नहीं है। वहां पर डीएमके का अपनी विचारधारा है, उसको उसका फायदा हो सकता है या नुकसान होगा बाद की बात है, लेकिन यहां पर कांग्रेस के अटैक करना, और इसलिए प्रधानमंत्री खुद आज उन्होंने दो बातें कही। एक तो इंडी अलायंस का, इंडी गठबंधन, यानी I N D I A जो है उसमें अलायंस का वर्ड होता है, I N D I INDI alliance, INDI गठबंधन। आप गौर करिएगा, उन्होंने इंडी बोला, यानी BJP के तमाम बड़े नेता अब इंडिया नहीं बल्कि इंडी गठबंधन कहेंगे, इंडी अलायंस कहेंगे। और उसका जवाब से बात, जाहिर सी बात है, जो इंडिया से फायदा उठाना चाहते थे कांग्रेस, उस पर कहीं ना कहीं अब उनको सफाई देना पड़ेगा।
ठीक है,
दूसरी बात कि मध्य प्रदेश में जैसा कि हमने कहा कि यहाँ पर कांग्रेस है, इसलिए बार बार राहुल गांधी या सोनिया गांधी और कांग्रेस का नाम लिया जा रहा है, प्रधानमंत्री हो या दूसरे नेता, कांग्रेस पर अटैक किया जा रहा है कि कांग्रेस जवाब दे। क्या कांग्रेस डीएमके के उस बयान से सहमत है?
लेकिन लेकिन रविंद्र, जनता को इतना तो समझ में आता है ना, जनता को इतना तो समझ में आता ही है ना कि कौन बयान दे रहा है और किसका विरोध करना है।
प्रियांक खड़गे के उस बयान से सहमत है?
मैं बिल्कुल मैं आपसे सहमत हूं कि कांग्रेस ही सबसे बड़ा दल है जिससे टक्कर BJP ले रही है, लेकिन सनातन के खिलाफ या हिंदुत्व के खिलाफ कांग्रेस के किसी नेता ने कोई बयान अभी तक मेरी जानकारी में नहीं सामने आया है। तो इसके पीछे BJP की क्या रणनीति है कि आ, इतने हमलावर हो जाए कांग्रेस के ऊपर और कुछ ना कुछ उनकी तरफ से आए और वो हमारी पिच पर आकर खेलने लगे कांग्रेस?
टू प्लस टू फोर होता है या टू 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 अगर जोड़ दिए तो बाईस भी होता है देखने में। तो कहीं ना कहीं टू और टू बाईस दिखाने की कोशिश की जा रही है। श्री राम का अस्तित्व किसने नकारा? कांग्रेस ने, यूपीए सरकार के समय।
हम्म
ये BJP आरोप लगाती है साक्षियों के जरिए। श्री राम सेतु कौन तोड़ने की बात कही? डीएमके की पहल पर कांग्रेस ने यूपीए सरकार में, ये BJP का कहना। यानी आपके पास इतिहास है कांग्रेस के बारे में, बोलने के लिए। और प्रेजेंस में क्या है कि डीएमके आपका अलायंस है, डीएमके की सरकार में आप सहयोगी हैं, उसके साथ चुनाव लड़ते हैं, वो सनातन धर्म को खत्म करने की बात करता, आप कुछ नहीं बोलती हैं या आप कुछ नहीं बोलते हैं, आप यहाँ पर आकर हिंदुओं को आईएसआई से जोड़ते हैं। तो तरह तरह के उदाहरण है जो चाहे राहुल गांधी या सोनिया गांधी या कांग्रेस पर आरोप लगाने के लिए BJP के पास है हथियार और उस हथियार का वो इस्तेमाल कर रहे हैं।
हम्म हम्म
तो जाहिर सी बात है ये निशाना कांग्रेस है, लेकिन बहाना डीएमके है।
बहुत बहुत धन्यवाद रविंद्र आपका इस पूरी जानकारी के लिए, इस पूरी चर्चा के लिए।
Zee News.